गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स इस मी सीमा मीना अस्टेन प्रॉफिसर हिस्ट्री गौवमिन पीजी गर्ल्स कॉलेज चित्ताणगर्ट पिछले वीडियो में हम विश्वित यहास के विबिन अध्यायों का अध्यान कर चुके हैं आज के वीडियो में हम प्रती धर्म सुधार अंदोलन को पढ़ेंगे जो की बी ए त्रतिय वर्ष के द्वीतिय प्रश्ण पत्र का भाग है कैथालिक धर्म सुधार या प्रती धर्म सुधार से काउंटर रिफार्मेशन के नाम से भी जाना जाता है पुनर जागरण ने जो वातावरण पैदा किया उसमें कैथालिक चर्च में सुधार के लिए वाइकलिप और हस जैसे लोगों ने आवाज उठाई तो उने दबा दिया गया और सुविधा जी भी पोप विलासिता में डूबे रहे किन्तो जब लूथर और कॉल्वे ने विद्रों का ज़ंडा खड़ा किया तो कैथालिक चर्च के लिए जीवन वरण अपनी सुरक्षा एवं अस्तेत्यों का प्रेश्ण पैदा हो गया आप इस फोटो में यूरोप में प्रती धर्म सुधार जिसमें की चर्च में सुधार की बात होती है को कुछ हद लग देख पाएंगे इस प्रकार से मजबूरी में ही कैथालिक चर्च में सुधार शुरू हुआ चुकि यह धर्म सुधार अंदुलन के समाना अंतर और उसके प्रतिवाद प्रतिक्यरा सुप में शुरू हुआ था अधैसे काउंटर रिफॉर्मेशन भी कहते हैं इतिहास कर जेई स्वेन का मत है कि रोमन कैथोलिक चर्च में सुधार की प्रेणा प्रोटेस्टेंट क्रांती के महत्पूर्ण परिणामें से एक थी रोमन कैथोलिक चर्च में सुधार के लिए इतली के ट्रेंट नामक स्थान पर चर्च की परिशद का आयोजन 1545 इस्वी में किया गया ट्रेंट सभा कुछ अंतराल के साथ 1563 इस्वी तक कारे करती रही सुधार की दिशा में कई ठोस एं महत्पूर्ण निर्ने लिए गये जो निम्लिखे थे भविश्य में चर्च के पदों के विक्रेप पर रोक लगा दी गई शमा पत्रों के विक्रेप पर प्रतिबंद लगा दिया गया शमा पत्रों के बारे में यह मान्यता थी कि इनको खरीद लेने से आपके सारे पाप हट जाएंगे और आपको स्वर्ग में अच्छे स्थान की प्राप्ती होगी थर्ड है धन लेकर स्वर्ग में आरक्षन तथा पाद्रियों के भोग विलास पर पोण प्रतिबंद लगा दिया गया फोट सातों संसकार अपरवर्तनिय माने गये पाद्रियों को अपने कारे शित्र में रहते हुए आदर्ष में नैतिक जीवन बिताने का आदेश दिया गया लेटिन ही अधिगरत भाषा रहे किन्तो लोग भाषा में भी उपदेश देने की स्विक्रती 7. पाद्रियों की उपयुक्त सिक्षा-दिक्षा का प्रबंद किया गया ये निशिद्य पुस्तकों की सूची इंडेक्स बना कर उनका पाठन-पठन निशिद्य कर दिया गया बाइबल के लेटिन संस्करण को ही अधिकृत माना गया पुप को कैथोलिक चर्च का सरवच अधिकारी एवं सरो माने व्याख्या कर गोशित किया गया कैन मुक्ती का आधार चर्च के माध्यम से संपन्य कारे बताए गये और चमतकार में आस्था व्यक्त की गई इन निर्नियों से चर्च तथा कैथोलिक अन्यायों में आत्म विश्वास जागा और सारी व्यवस्था में जो निराशा और धीलापन आ गया था वे दूर हो गया किन्तु कैथोलिक चर्च में नवशक्ती संचार के लिए इग्निश लायोला 1491 से 1556 इस्थान सबसे महपून है स्पेन निवासी वीर सैनिक लायोला ने जीसस समाज या इसाई मसी का समाज की स्थापना की जिसके सदशे जैसूद या जैसूद कहलाते थे 1540 इस्था में संस्था को चर्च की आपचारिक स्विकृती मिल गई इस संस्था का पूरा संगठन सैनिक आधार पर थे कठोर अनुशाशन, शरल जीवन, पवित्रता, दीनता, अग्या पालन, इसा के जीवन का अनुकरण तथा पोप के प्रती, पून समर्पन इस संगठन के प्रमुक सिद्धान थे जैसु बहुत अच्छे मिश्नरी थे, कैथोलिक धर्म को चोड़ने की होड को उन्होंने रोका ही नहीं, बलकि परिवर्दत लोगों को भी उन्होंने पूने कैथोलिक बनाया कितना ही नहीं, उन्होंने दूर दराज के देशों में कैथोलिक धर्म के नए शेत्रिक भी बनाये नेक्स्ट है धार्मिक न्यायाले इन्ट्वीजेशन यह एक धार्मिक न्यायाले था, जिसका उपियोग प्रोटेस्टेंट वादियों को आतंकित कर उनके प्रचार प्रसार को अवरुद करने के लिए किया गया 1542 इस्वी में संस्था को पोप ने पुनर जीविद किया यह संस्था प्रोटेस्टेंट वादियों और धुलमुल कैथोलिकों का पता लगा कर उन्हें दंडित करने और कैथोलिक चर्च के आदेशों को कठोरता पूर्वक पालन करवाने का कारे करती थी यह साधन अनुव्युत था और इसने चर्च को कलंकी थी किया जिस चर्च का आधार दया, प्रेम और सेवा हो उसके न्यायले असहिश्णुता का प्रमान देने लगे और नशंश अत्याचार के माध्यम बन गये साराश्टे कैथॉलिक के धर्म सुधार प्रयास प्रती धर्म सुधार आंदोलन हजारों साल पुरानी व्यवस्था को बचाने में सफल रहे अन्य था प्रोटेस्टेंट आधी में सब कुछ बदल जाता ट्रेंट की सभाद द्वारा किये गये आत्म निरिक्षन तथा लायोला जैसे उत्साईयों के प्रयासों ने विरोध के इस पर्ष्ट मुद्दे समाप्त कर दिये और व्यवस्था के अंदर जो खोकलापन आ गया था वे नय आत्म विश्वास के कारण दूर हो गया आईए अब हम प्रति धर्म सुधार आंदूलन में आए कुछ प्रमुक शब्दों के जाख्या देख लेते हैं प्रोटेस्टेंट क्रांती प्रोटेस्टेंट क्रांती धर्म सुधार आंदूलन को प्रोटेस्टेंट क्रांती के नाम से जाना जाता है यह हैं पन 19 अप्रेल 1529 इस वी को शूरू हुई चुकि पोप वे पादी वर के भ्रष्टाचार तथा चर्च की कुरूतियों के विरुद सुधारबादियों ने प्रोटेस्ट या विरुद किया था इसी लिए उनको प्रोटेस्टेंट कहा गया निक्स शमा पत्र शमा पत्र पोप द्वारा जारी ऐसा पत्र था जिसे धन के बदले क्रे किया जा सकता था और इसमें पोप यह आश्वशन देता था कि क्रेता को उसके समस्त पापों से मुक्ति मिल जाएगी निक्स से टेटजल यह पोप लियो द्शम का प्रतिनिदी था इसे बिटेंबर्ग में छमा पत्र बेचने बेचते हुए लूथर ने देखा तो उसने टेटजल के इस क्रति की तिबर आलोचना हुई और कतीस अक्टूबर 1517 इसवी को अपना विरोध पत्र 95 प्रश्ण या 95 थिसेस के रूप में बिटेंबर्ग के कैसल चर्ज के गेट पर चिपका दिया था झालोचना है झाल झाल